नमस्कार, क्रांती ओरेसा में आपका स्वागत है एक समय की बात है एक घने जंगल में एक बारहा सिंगा रहता था वो बड़ा घमंडी था एक बार वह तालाब में पानी पी रहा था और पानी पीते हुए उसने अपनी परचाई देखी वो अपने सुन्दर सिंगों को देखकर बहुत खुश हुआ पर अपने पतली टांगों को देखकर बहुत दुखी हुआ और वो भगवान को कोसने लगा एक बार कुछ शिकारी कुट्ते जंगल में आ गए और वो बारहा सिंगा के पीछे पड़ गए ये देखकर वो घबरा कर दूर भाग गया उसकी पतली टांगे ही उसकी भागने में सहायता कर रही थी भागते भागते अचानक उसके सींग टहनियों के बीच फंस गए उसने अपने सींगों को बाहर निकालने की बहुत कोशिश की पर वो अपने सींगों को बाहर ना निकाल पाया जिसके बाद उन शिकारी कुत्तों ने उसे घायल कर दिया और वो मरने की हालत में हो गया था मरते समय वो सोचता रहा इन सुन्दर सींगों ने मुझे मरवाया है और मेरी पतली टांगे मुझे बचा सकती थी कोई भी चीज अपने गुनों की कारण सुन्दर होती है